गाइस, Foundation लगाना किसको नहीं पसंद? हर कोई Foundation लगाना चाहता है, पर हर किसी पे लगाना नहीं आता है। अगर कोई Foundation लगाता है तो किसी का काला पड़ जाता है, डार्क पड़ जाता है, स्किन पे पैचेस आ जाते हैं। तो वो पैचेस क्यों आ जाते हैं, तो आज की वीडियो में हम यही जानेंगे। सो, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो। सो, चलिए ज़्यादा टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो हमारी सबसे पहली स्टेप होती है, देखिए आपकी स्किन पे पैचेस तभी पड़ेंगे जब आप Foundation लगाओगे और आपका बेस जो है वो रेडी नहीं है, यानी कि आपकी स्किन स्मूथ नहीं है। तो स्किन को स्मूथ बनाने के लिए हमको सबसे पहले क्या करना है, फेस को शेव करना है। तो शेव करने से पहले हमें हमारे फेस पे कोई भी एलोवेरा जेल लगा लेनी है। अगर आपके पास कोई भी मार्केट की एलोवेरा जेल नहीं है तो आप घर की एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हो, जो लीव वाली होती है। ओके, मैंने यहाँ पर कार्मेसी का ये फेशियल रेज़र लिया है। इसकी हेल्प से मैं पूरे फेस को शेव कर रही हूँ ताकि जो मेरा बेस है एकदम स्मूथ हो जाए। तो अच्छे से मैं मेरे लाइक फोर हेड एंड मेरे जो ये कॉलम वाले हेयर्स होते हैं इन सबको मैं रिमूव कर रही हूँ ताकि मेरा जो स्किन है एकदम फ्लॉलेस हो जाएगी एंड Foundation बहुत ईजिली ग्लाइड होगा। तो आपको बहुत एकदम से नहीं करना, मतलब बहुत तेज़ तेज़ नहीं करना, बहुत हल्के हाथों से करना है, यानी आप गंद देख सकते हो। My God. Next जो हमारा हैक है वो है, आप जब भी Foundation लगाओ हमेशा अपने फेस को फ्रेशली वॉश करो। ऐसा नहीं अपने आधा घंटे पहले आप नहाए थे, आपने सोचा अभी makeup कर लो, तो नहीं, आप जब Foundation लगाओ उससे पहले अपना फेस ज़रूर वॉश करो। ओके, हैक नंबर थ्री जो है, आ, हमेशा अपने फेस पे रोज़ वाटर लगाओ आप, या फिर कोई भी मिस्ट आप यूज़ करते हो उसको यूज़ करो, वो बहुत ज़रूरी होता है। नेक्स्ट, अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करना। येस, हैक नंबर फोर है ये गाइस, अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ ज़रूर करना। कोई भी मॉइस्चराइज़र आप यूज़ कर सकते हो, आपके पास जो भी है वो मॉइस्चराइज़र आप अपने फेस पे यूज़ करो। इससे क्या होगा, आपकी स्किन एकदम स्मूथ और ड्राइनेस नहीं रहेगी आपकी स्किन पे, तो आपको जो Foundation है वो ईजिली ग्लाइड होगा। नेक्स्ट जो हैक है मेरा वो है प्राइमर। प्राइमर ज़रूर लगाओ, चाहे आप एलोवेरा जेल लगाओ और या फिर आप जो शेविंग बाम आता है वो यूज़ कर सकते हो। नहीं तो कोई अच्छा, आजकल मार्केट में बहुत अफोर्डेबल प्राइमर्स आ गए हैं, तो आप कोई भी प्राइमर ज़रूर लगाओ अपनी स्किन पे, तो जिससे आपका मतलब makeup जो भी ओपन पोर्स होंगे ना वो क्लोज़ हो जाएंगे आपके। एंड उसके बाद आपको Foundation अप्लाई करना है। लेकिन आपको जो हैक नंबर सिक्स है उसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, बिल्कुल भी नहीं भूलना कि आपको आपका जो ब्यूटी ब्लेंडर है। यस गाइस, जो ब्यूटी ब्लेंडर आप यूज़ कर रहे हो उसको आपको सूखा नहीं यूज़ करना, यानी कि ड्राई नहीं यूज़ करना, गंदा नहीं यूज़ करना। अगर उसमें पहले से ही फाउंडेशन भरा होगा ना तो वो बाहर निकल के आएगा। आप ऑलरेडी आपने फाउंडेशन लगा रखा है तो वो आपकी स्किन को पैची कर देगा। तो उसको हमेशा वॉश करके किसी भी माइल्ड शैम्पू से, बॉडी वॉश से आप वॉश करके then आप यूज़ करना है। एंड फिर देखना आपका फाउंडेशन कितना ज़्यादा फ्लॉलेस एंड ब्यूटीफुल लगता है। उसके बाद आपको क्या करना है, जो हैक नंबर सेवन है, अपने फाउंडेशन को सेट करना बहुत ज़रूरी होता है। कोई भी लूज़ पाउडर ले लो आप, अगर आपके पास लूज़ पाउडर नहीं है तो आप बेबी पाउडर ले सकते हो, वो बहुत ईजिली अवेलेबल है मार्केट में और बहुत अफोर्डेबल भी पड़ते हैं, आपकी स्किन को डैमेज भी नहीं करते, तो आप वो ले सकते हो या फिर आप कोई लूज़ पाउडर भी ख़रीद सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। सो गाइज़, ये कुछ स्टेप फॉलो करके आप आपका जो फाउंडेशन है वो काला होने से रोक सकते हो, पैची होने से रोक सकते हो। तो मतलब आपका फाउंडेशन एकदम अलग ही लेवल पे लगेगा, आप देख ही सकते हो। मतलब ये स्टेप अगर आप फॉलो करते हो ना, एक बार फॉलो ज़रूर करना एंड फिर मुझे कमेंट में लिखकर आप बताना कि आपको क्या रिज़ल्ट मिला। वीडियो अच्छी लग गई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। सब्सक्राइब करने के बाद अगर आप बेल, बेल आइकन को प्रेस नहीं करोगे तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। एंड इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कर देना। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना।